आज मैं आपको आलू का हल्वा बनाना सिखाऊंगी यह टेस्टी टेस्टी हल्वा फास्ट के लिए होता है यह फास्टिंग रेसिपी है तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं यहाँ पर मैंने ड्राइफूट्स ले लिए हैं चौप किये हुए आमन्स, केसर, इलाइची, चिरॉ और किशमिश आप कोई भी ड्राइफूट्स यूज कर सकते हैं यहाँ पर कढ़ाई में थोड़ा गी डाल गर ड्राइफूट्स को जिसमें की बदाम और चिरॉंजी हैं एक मिनट के लिए रोस्ट कर लेंगे जिसे कि इसका कच्छापन खतम हो जाए किवल बदाम और मैश कर लेंगे पोटेटो मैशर की हेल्प से यहाँ पर जिस कढ़ाई में मैंने ड्राइफूट्स रोस्ट किये थे उसी में मैं फो टीस्पून घी डाल रही हूँ आप अपने कोडिंग घी का यूज कर सकते हैं इस हलवे में अगर आप जादा घी डालते हैं तो टेस्ट अच्छा आता है और अगर आप कम घी काना चाहें तो आप कम यूज कर सकते हैं यहाँ पर सारे मैश्ट किये हुए पोटेटो एड़ कर देंगे घी में इसे अच्छे से फ्राइब करना है घी में आपको जब तक कि इसका कलर डार्क यल्लो ना हो जाए इसका कलर चेंज होने में थोड़ा टाइम लगेगा आपको अच्छे से चलाते हुए फ्राइब करना है यहाँ पर मैंने 5 टीस्पुन शुगर एड़ की है हम लाइट मीठा खाते हैं इसलिए मैंने 5 टीस्पुन शुगर ली है आप सई मीठा खाते हैं तो आप अपने टेस के अकॉर्डिंग शुगर एड़ कर सकते हैं देखिए इसका कलर थोड़ा थोड़ा चेंज हो चुका है यह डार्क यलो हो चुका है अब हम इसमें रोस्ट किये हुए ड्राइफ रूट्स मिक्स कर देंगे सारे ड्राइफ रूट्स जो भी हमने लिये थे अच्छे से मिक्स करने के बाद हमारा हल्वा सर्फ करने के लिए रैडी है इसे हम एक सर्विंग प्लेट में निकाल लेंगे देखिए कितना डिडीशियस और यम्मी लग रहा है हमारा हल्वा कितना मॉइस्ट लग रहा है अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए थेंक्स वर वाचिंग